आज हम बात करेंगे closes के बारे में I will first introduce you to the closes by defining a close so a close is a group of words containing a subject and predicate and functioning as a member of a complex or compound sentence close एक क्या है? group of words है क्योंकि group of words जो होता है उसी को close बोलते है जिसके अंदर एक subject होगा और एक predicate होगा मतलब subject और उसका verb जो होगा जो वो activity करता है वो वहाँ पर मिलेगा आपको और functioning कहाँ है member of a complex or a compound sentence ठीक है? तो complex sentence और compound sentence क्या होता है? हम types of sentences में भी देखने वाले आगे ठीक है? लेकिन अभी के लिए हम इतना discuss करेंगे कि close क्या है? एक basically group of words एक words का group है जिसमें subject होता है और एक verb होता है ठीक है? एक object भी हो सकता है तो वो देखेंगे आगे हम जैसे भी वो उसका concept रहेगा ठीक है? अब मैं वैसे चलते चलते आपको बता दूँ कि complex or compound sentence होते हैं जो complex sentence होते हैं उसमें जो दो closes होते हैं इस तरह से तो compound sentence में एक आपका independent close होता है और एक independent close होता है तो मतलब difference इन में क्या होता है? complex or compound sentence में independent और independent close का मतलब जो difference होता है वो होता है तो example देखते हैं भी हम I graduated last year I graduated last year ठीक है? यानि मैंने पिछले साल graduation किया तो ये कौन सा कितने close है? वन क्लोस sentence है ना subject है, predicate है, यानि वर्भ है बेसिकली उससे उसको इस तरह समझे आप और last year है ठीक है? तो अब देखिए ये जो है यहाँ पर वन क्लोस sentence है ठीक है? जिसका अब वन क्लोस sentence है और sentence भी क्यों कहा है? वन क्लोस है और इसका मीनिंग है अब यागे देखिए अब यागे देखिए वन आई केम है ठीक है? तो जब मैं यहाँ आया I saw him, मैंने उसे देखा आप देखिए अगर मैं लिख दूँ when I came here and I put a full stop here would it make any sense? No it would not make any sense तो आगे तो कुछ नहीं अगर full stop लगा दिया तो इसका कोई मतलब नी बनेगा लेकिन I saw him मैंने इसको देखा यह अपने आप में independent भी है वैसे लेकिन इसकी sense भी बन रही है ठीक है इसो ही मैंने उसे देखा लेकिन इसके बिना ये जो है sentence ये जो close है first close second close के बिना अधूरा है ठीक है it will not make any sense if I remove comma here and put a full stop here and complete the sentence here itself so it would not be making any sense ठीक है when I came here जब मैं यहाँ आया वो पूरा तो नहीं है आगे कुछ न कुछ होगा जरूर ठीक है तो I saw him ये अपने आप में पूरा नहीं है तो दो close का sentence ये हो जाता है ठीक है three close देखते है when I came here जब मैं यहाँ आया I saw him मैंने उसे देखा and he greeted me और उसने मुझे नमस्कार किया greet किया ठीक है तो इस तरह से तीन close हो चुके first, second, third ठीक है तो ये three close sentence हो चुका ठीक है अब आप देख पा रहे हो कौन सा sense बनेगी इसमें कौन सा नहीं बनेगी मतलब कौन सा dependent है कौन सा अपने अपमे independent है जैसे when I came here तो अभू तो independent नहीं है अब देखते हैं types देखते हैं closes के independent close और dependent close इंडिपेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडें तो तह तरह थे तो इंडिपेंदेंटेंट है अगर यहा से इसको पिक करलें सिर्फ इसको इसको लिव ए उसे नियुज मैं शुरू किरा क्या है तो हम यह ठीक है तो ऐसे ही डिपेंडेंट क्लोज क्या होता है देट केन नोट फंक्शन ओन इट्स ओन बिकोज इपने आप से फंक्शन नहीं कर सकता जो जो ग्रूप ओफ वर्स है शब्दो का जो समूव है तो यह अपने आप में डिपेंड करता है इस क्लोज पर तो यह डिपेंड करता है डिपेंडेंट क्लोज हुआ यह इंडिपेंडेंट क्लोज का एक एक एकसेंपल आपके सामने हैं अब देखते हैं इंडेपेंडेंडेंट क्लोज इंडेपेंडेंट क्लोज में he is a wise man जो मतलब जिससका अपने matchclick करता हूं Can you do it? क्या तुमें से कर सकते हो? ठीक है? Do it please. Subject you is hidden. ठीक है ना? कि इसे please कर दो. तो you hidden is. इन्हीं address कर रहा second person को. Second में तो you ही होगा. I read the whole story. मैंने पूरी कहानी पढ़ी. अब देखे इन सारे sentences में, in all the sentences, you can see that the sentences are making sense and they are not depending on any other group of words for their meaning or to complete their meaning. That means they are not living. Their meaning unfinished. तो देखे ग्रमेटिकली, also they are correct and they are sounding natural at the same time making complete sense. He is a wise man. वो एक बुद्धिमान आतमे है. complete है. sense बन रही है. ऐसा तो नहीं लग रहाना किसी sentence में. आपको कि अधूरा है कोई sentence ही है. जिसमें कोई sense नहीं बनती नज़र आ रही है. ऐसा नहीं है. I like him. Can you do it? Do it, please. I read the whole story. तो इस तर रहाना किसी तो इसा रहे independent close है. means they are making sense and they are correct as well. नाव कम dependent closes. dependent closes में आपको पता कि बहीं depend होते हैं close और जो underlined हैं याँ पे closes वो ही आपके सामने independent close है. Because the underlined closes depend on the closes following them or the closes preceding them. For their meaning to be complete. जैसे when I was dating Dana I had an accident. ठीक है? जैसे जब मैं Dana को date कर रहा था तो मुझे चोट लगी. I had an accident. ठीक है? तो इस तर रहे से. अब देखें when I was dating Dana suppose I put a full stop here and remove coma. So, would it make any sense? No. It would not make any sense. When I was dating Dana तब क्या हुआ? तो कुछ न कुछ होगा ना इस तरह से. नेच्रल नहीं लगता कि आगे भी तो पुरा करो इसको sentence को. तो अगर मैं यहीं रोग तो इसको So, it would be incomplete. But it is complete and it will make a sense if I had an accident. ठीक है? When I was dating Dana I had an accident. So, I had an accident. एक clause है. जो की independent है. और यह dependent है. तो किस पर depend है? इस पर depend है अपने मीनिंग के लिए. अगर मैं इसको remove कर दूए. If I remove this clause from here it would not be making any sense. So, it is dependent clause. ठीक है? Depend कर रहा है. अपने मीनिंग के लिए. इस पर. I know the man who stole the watch. मैं जानता हूँ अशा आदमी को जिसने गड़ी चुराई है. ठीक है? जिसने गड़ी चुराई. So, who stole the watch? अब सब्चिए. Who stole the watch? और full stop है. तो कुछ sense बनेगी. ठीक है? अब सब्चिए. आप अगर question mark होता है. तब भी कहीं ना कहीं. हम सोचते हैं कि भाई चलो question है. लेकिन फूल स्टोब है. कुछन माग भी नहीं है. और सिरफ इतना ही sentence है. तो कुछ sense बनेगी नहीं. I know the man who stole the watch. ठीक है? तो यह जो close है. अपने meaning के लिए इस पर depend कर रहा है. ठीक है? Then, he bought a car which was too expensive. जो बहुत महेंगी थी. सोचिये, he bought a car. तो इसने car कर दिए अपने आप में sense बन रहे हैं. लेकिन मैं इसको हटा दू यहां से. और मैं लिख दू. विच वोस तू expensive. जो बहुत महेंगी थी. ठीक है? वोड इत मेक अनी sense? नो. अगें, इट विल बी लाइकिंग दे सेंस. ओके? और दे नेचरल फिनिश होता है. और नेचरल साउंडिंग होती है. वोस के अंदर फिर नहीं मिलेगी आपको. विच वोस तू expensive. जो बहुत महेंगी थी. ठीक है? तो क्या था महेंगा? कुछ पता नहीं, अगर मैं इसको remove कर दू. ठीक है? इसको हटा दू यहां से. तो लेकिन इसको add कर दिया, तो इसका close का एक meaning बन जाता है. ठीक है? अगर इसको रखे रहते हैं, आप रखे रखते हैं. ठीक है? तो यह depend कर रहा है न, इस close का अपने meaning के लिए. इसको हटा दू, इसको कोई meaning नहीं है, तो इसको dependent close हुआ. निरभर कर रहा है. I know that he cannot do it. कि वो उसे नहीं कर सकता. सुचिए that he cannot do it. कि वो उसे नहीं कर सकता. तो इसकी sense बनेगी कोई, नहीं बनती, इसकी sense कोई, ठीक है न? तो मैं जानता हूँ कि वैसे नहीं कर सकता. अब ठीक है. तो ये जो underlined, जो close है, dependent close है, इस पर depend कर रहा है. Got it? He does not know where he was born. वो नहीं जानता कि वो कहाँ पैदा हुआ था. सुचिए where he was born. Completely dependent है. ठीक है? यानि completely unnatural है. तो इस तरह से, इस पर depend कर रहा है, अपने मतलब के लिए. तो ये dependent कर रहा है, तो ये dependent close है. So, students, I hope you are able to fetch a hint as to what a close is and what kinds of closes are there. And how we can identify between an independent and a dependent close, okay? While making the sentences or while identifying the sentences. तो इस तरह से or while recognizing their meaning. तो इस तरह से, you can easily fetch a hint as to what all these things are. So, thank you very much again.